हाई हलो दोस्तों वेल्कम बैक टो मैं चानल मेरा नाम है अधित्य और जैसा क्या ब्लाग स्क्रीन पर देख पार है आज हम यह वाली प्रोफाइल लाइट देखने वाले जो कि मुफी कंपनी की है यह आजकल लाइडिंग वाडरोब या फिर नॉमल वाडरोब या फिर आपका फरनीचर या फिर कोई भी टाइप का शोपीस वगेर वैसे डिस्प्ले आइटम्स में लगते हैं डेस्क में शेल के अंडर वर्क बेंच वैसी जगा पे हमने यह वाडरोब में लगाया क्योंकि यह बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है अगर आप भी ऐसा लगाना चाहते है तो वीडियो को साटिंग से लेकर एंड तक देखना बहुत ही ज़्यादा कमाल लाइट है मैं ट्राइ कर रहा हूं डीटेल में हर चीज आप लोगों को बताने की मेरा पूरा का पूरा एक्सप और यह वन फीट की है टू फीट की इससे डबल प्राइस पकड़ लो और वन फीट हमारे कैलकुलेशन के साब से परफेक्ट था और परफेक्ट बैटा है आपने सैंपल तो देखी लिया अच्छे से डीटेल में भी बताऊंगा दो मंगाई है छे फूट का वाडरोब अप सिफ प्लग और प्ले है आप देख सकते हो सिक्सवाट मॉफी 1972 से है और इसके वाट्स वगरे डीटेल आप पढ़ सकते हो दोस्तों यह रहा है इसका वर्म वाइट कलर है इसमें कूल दे वाइड भी आता है बट वर्म वाइट मुझे लगता है बेस्ट लगता है और आखो देख सकते हो और वायर काफी इसके साथ चोटा आया है बड़ा देते तो बेटर होता बट ठीक है यह भी चल जाएगा कोच असे प्रॉब्लम वाली बात नहीं है दो मंगाई है छे फुट का वाडरोब है तीन तीन के इसमें एड़्जेस्ट करेंगे यह इसके क्लिप्स है यह उपर आप श्कुरू भी आते हैं इसके साथ में बस लगाए और चिपक जाता है आप कहीं भी अड़्जेस्ट कर सकते हो लकडे पर प्लाइवूड पर डिरेक्से मार के क्लिप कर सकते हो यह पर डबल टेप अगरा वैसा भी एड़्जेस्ट कर सकते हो आप जितना दिम बता देता हूं इसके साथ में क्या क्या आया है देखो यह क्लिप साया इसके साथ लगाने के लिए स्कुरू आया है और यह प्रोफाइल लाइट देखी सकते हो डिरेक्ट लगेंड प्लेवाली है क्याबिनेट लाइट है बहुत ही जबरदस्ते कर बॉक्स की भी डीटेल देख लो उसके बाद में आप लोगों को डेरेक्ट ली इंस्टॉल किया हुआ बताओंगा मुझे वीडियो अन्नेसेसरी नहीं खीचना था दोस्तों बहुत ही ज्यादा बढ़िया एक्स्पीरियेंस रहा हमने मुफी की और भी बहुत सारी लाइट यूज किये 3-in-1 फॉ बहुत स्मूध है आप लाइट देख सकते हो दिन में भी एक कितनी लाइट दे रही है अब मैं नाइक टेस्टिंग भी करके बताओंगा देखो यह वाड्रोब दोस्तों यह स्लाइडिंग वाड्रोब है 3-6 का अप्रॉक्सिमेटली और उपर जो लॉफ्ट आप देखी सक इलेक्ट्रिक का काम होते टाइम ही आपको वायर ले लेना है ताकि आपका सारा काम बढ़िया तडिके से हो जैसे हमने किया है यह देखो यह जो प्रोफाइल लाइट है थोड़ी सी पीछे लग गई है इसे हम आगे भी शिफ्ट कर सकते थे बढ़ अब हम इसे शिफ्ट कर कर दिया हमने नहीं कि अच्छली इलेक्ट्रिशन नहीं कर दिया क्योंकि होल वहां पर आगे भी ले सकते है यह अभी अभी कुछ दिन पहले ही रेडी हुआ है दोस्तों घर इसके लिए थोड़ा सापको वाड्रोब्स अंसेट लग रहा होगा क्योंकि बराबसे सेट नहीं पुल इसके छे भूट वाली वक्ट ञाइट है जो कि पूरी पूरी दोचली नहीं कर रहा है वहीं पर रहने ते रहें दोस्तों अगर आप भी sliding wardrobe बना रहे हो या फिर cabinet में वगरा लगाना चाहते हो यह प्रोफाइल लाइट 360 रूपीज की है बाइंग लिंक इसका description box में मिल जाएगा branded लो या अन-branded लो मैं तो यह सचेस्ट करूंगा ब्रैंडेड लेना जाधा better option है एक ही बार होता है दोस्तों बार बार नहीं होता तो उससे सोच समझके लेना बहुती जाधा जल से जल रिप्लाइ करने की कोशिश करूंगा और वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक बटन दे दीजे और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो पूराने सब्सक्राइबर हो तो थैंक यू सो मच दोस्तो और बैल आइकन जरूर दबाना तक कि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को एक दम फट आक्से नोटिफिकेशन मिल जाए और हाँ दोस्तो जो भी अपना घर रेनुवेट करने का सोच रहा है जो भी वाडरोब बनवाने वाला है उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करना मेरे चैनल पर चेक आउट खर लब बहुत सारे वीडियो से वो भी आप लोगों को पसंद आएंगे चलिए फिर मिलता हूँ अगे वीडियो में बाबाई गलेस यू थैंक्यू सो मच पर वाचिंग दोस्तो कर दो भी आप एंगे वीडियो में